है, वह तुम्हारा दुश्मन है, क्योंकि उसकी सांत्वना के कारण ही तुम जागोगे नहीं। उसकी सांत्वना एक तरह की सामक दवाई है, ट्रैंकुलाइजर। अच्छी लगती, मीठी लगती, पर जो मीठा लगता है, वो सभी अमृत थोड़ी होता है। सच तो यह है कि जिसको भी तुम्हारे गले के भीतर जहर उतारना हो, उसे जहर पर मिठास का लेप करना पड़ता है। सांत्वना मीठा जहर है, मारेगा, इससे तुम जागोगे नहीं। इसलिए बुद्ध पुरुष चोट करते हैं, उनके वचन तीर की तरह छिद जाते हैं। जिनमें सामर्थ होता है सहने का, वो रूपांतरित हो जाते हैं, और जो कायर हैं, भाग खड़े होते, वो नाराज़ हो जाते हैं सदा के लिए। वो फिर कभी बुद्ध के चरणों में नहीं आते, वो कभी उनके पास नहीं फटकते, वो सदा के लिए दुखी होकर नाराज़ हो जाते हैं, वो दुश्मन हो जाते। तुम जरा ख्याल करना, तुम अपने मित्रों के दुश्मन हो जाते हो और अपने दुश्मनों को अपना मित्र समझ लेते हो। बुद्ध से कभी किसी ने कहा था कि आप इतनी कठोर बातें कह देते हैं, तो बुद्ध ने कहा क्योंकि मैं तुम्हारा कल्याण मित्र हूँ। यह बड़ा प्यारा शब्द बुद्ध ने उपयोग किया, कल्याण मित्र। अन्यथा मुझे क्या प्रयोजन है कि तुम्हें चोट करूँ? तुम्हें चोट करने में मुझे कुछ मज़ा नहीं आ रहा है। करुणा के कारण चोट कर रहा हूँ, कल्याण मित्र हूँ। जरा सोचो ये ये घटना, आदमी मर रहा है, अभी तो उससे कहना था बिल्कुल ना घबराओ, अभी कहाँ मौत, अभी तो तुम जवान हो, अभी तो तुम्हारे चेहरे पर कैसी रौनक जवानी की, अभी कहाँ मरना है, अभी उठ बैठोगे, सब ठीक हो जाएगा, बीमारी है आई है चली जाएगी, घबराओ मत, और तुम्हारा पुण्य तो काफ़ी बड़ा है, इतने बड़े पुण्य से तुम्हारी रक्षा होगी, परमात्मा तुम पर प्रसन्न है। ऐसा बुद्ध कहे होते तो शायद ये बूढ़ा प्रसन्न होता, शायद और दान दिया होता, और दो चार दिन बुद्ध के लिए निमंत्रित किया होता। लेकिन बुद्ध ने तो बड़ी अजीब बात कही, उस मरते हुए बूढ़े को कहा कि अब तू जीवन का मोह छोड़, मूढ़ता काफ़ी हो चुकी, सौ वर्ष कुछ कम नहीं होते, इतने दिन भटक लिया अंधा होके, अब तो आँखें खोल, इस जीवन में धरा क्या है जिसकी तू मांग कर रहा है? इससे मिला क्या है, मिलेगा क्या, कब किसको क्या मिला है? हाथ अखीर राख से भरे रह जाते। होश को संभाल, बुद्ध कहने लगे कुछ पुण्य पाथे इकट्ठा कर ले, तू बिल्कुल भिखारी है। स्वर्णकार बड़ा धनी था, वो श्रावस्ती नगर का सबसे बड़ा सुनार था, सबसे बड़ा सराफ था। उसके पास धन बहुत था, लेकिन बुद्ध उससे कह रहे हैं, तू भिखारी है क्योंकि तेरे पास पुण्य पाथे नहीं। तेरे पास ध्यान तो बिल्कुल नहीं है। ये धन क्या काम पड़ेगा? ये जरा भी काम नहीं पड़ेगा। ये धन तो यहीं पड़ा रह जाएगा। तुझे अकेला जाना होगा। कुछ एक ऐसी।